नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आप शबी को बता दे कि आज शाम के शाड़े पांच बज़ेशे आपके जीवन के शब से अनमोल पल आने वाले हैं जिया दोसों हम आप शुपी को बता दें कि जिस शमय का आपको बहुत ज्यादा बेशबरिश इंतजार था यो कहें तो जिनके लिए हर व्यक्ति अपने जुनकाल में मेहनत करता है दोसों वो चीज आपको अब मिलने वाला है एक परकार्श को कहें दोसों आपके किश्मत का धन आपके कर् उप्राप्त होने वाले हैं जयादूसों 술 आपकी जैनकारी की बता दिंकि आए शामके 45 वह से आपकी जुनकाल में जो बुद्द की नहीं होगी दोसों वे आपके लाब करिस्तियां दर्शा रहे हैं जया दोसों और शादेश शादिश में गुरू का भी परभाव दोपार के बाहश आपके जुनकाल में प्रारम हो जाएंगे जया दोसों और खास कर जब आपकी कुंडली में पहले सही शाक्षात भगवान शिंदेव की शनी गरह आपके लाभभाव में बिरजमान हो जया दोसों एशे में दोसों त्री गरही योग का भी निर्मान होता है जो कि जातक की जुनकाल में इतने बड़े बड़े बदलाव क करते हैं कि वह कभी शोच भी नहीं शकते हैं जया दोसों और आश्याम के शाड़े पांच बिजे से आपकी जुनकाल में भी कुछ यसे ही घटनाए होने वाली है तो दोसों यस्वी में आपको आश्याम शाड़े पांच बजे से चार बड़ी विशेस बातों का ध्यान का भी शुब होते हैं और उनके जुनकाल में हर मुस्किल पस्तियों का श्मधान होता है अंचाहे कारियों की उन्हें शबलता प्राप्त होती है और उनकाल में हर चितर में जो विप्रित गरह होते वो अभी शांत हो जाते हैं तो दोस्तों आए शाम चाड़े पांच बिज़े से आपकी जुनकाल में बहुती बड़े मोकी आने वाले हैं तो दोस्तों इसे मोकी को आप बिलकुल ही मिशना करें और आज की इस वीडियो को शुरूश लेकर अंतर तक देख लीजेगा दोस्तो दोस्तों कौन से कारियों में कारिकरने शापको बड़ी लाब की प्राप्त होगी इन शबी की जानकाली बहुती गहरी तिरकेशे ग्रहों के गोचर प्रणियमित हम आप शिवी को बताने वाले हैं तो दोस्तों हमारी शाद वीडियो के अंतर तक बने रहेगा उस्ये पहले जिया दोस्तों कहते हैं कि शनातन धर में भगवान श्री गणेश जी को रिद्धि सिद्धिके दाता माने गए हैं बुद्धी के भगवान श्री गणेश जी हमेश अपने भक्तों के उपर इरपा निछावर करते हैं greater than $200 अ हर कोई किसी भी कारिको शुरू करने शे पहले जय श्री गनेश कहते हैं, जय दोसों, तो आई दोसों बात करते हैं पूरे विस्तार शे, देनी राज श्री फल, दोसों यश में कई परकार की गतिदियों में वैस्ता रहेगी, शाति समाजिक दायरा भी आपका बढ़ेगा, आपको बता दे कि आप किसी विसेज परिजोन को हचल करने में भी शक्षम रहेंगे, आपको बता दे, लोग आपकी योगता की यश में काईल होंगे, कई परकार की उर्किवी पेमेंट भी आपको मिल सकती है, जैसे कि आपके कार्शित में जो भी पेशा फचा हुआ है, यश में आपको मिल सकता है, प्रदो दोसों यश मे मन को शमित रखें तदा नकार्तमग पर्विर्ति के लोगों से दूरी बना कर रखें तो आपके लिए उतना ही बैतर होगा दोस्तों ये जो आपके लिए शमय होगे बहुत ही महत्पुन शमय होगा कोई निरले लेने में दिक्का तो आएगी किसी वरश्ट व्यक्ति की शला वशले उनमें शुधा रहेगा और इसको प्रांद दोस्तों ये शमय होगे आपके लिए शमय होगे आपको बता दें तो दोस्तों खाशकर आपको बता दें ये शमय आपको इनसे सावधन रहने की आवशकता होगी इसलिए दोस्तों सतरक्ता जरूर रखें परिवार के शाथ वक्त बिताने के लिए आपको अपने जिवन शेली में जोए थोड़ा शब बदलाव लाने की भी आवशकता होगी और इसको प्राहत दोस्तों ये शुमे आपके लिए जोसे महोंगे दोस्तों आपको बता दें कि पारवरी को कोई विश्यस कारे शुम्पन होगा आपको बता दें घर में नमीन वस्तु के खरदारी भी समह हो सकती है किसी मित्र के दुख दर्द में या फिर उनके तकलीप में उनकी शाता करना आपको यश्मे आत्मिक खुशी भी परतान करेगा किसी प्रवाव शाली व्यक्ति के शात संपर्ग भी यश्मे आपके बढ़ने वाले हैं जो कि भईश में आपको आर्थिक रूप से सक्षम और सुद्र बनाएंगे इसको प्रवाव यश्मे प्रॉप्टि अत्वा वहान को लेकर किसी परकार की शुमस्या उत्पन हो शकती है फिजुल खर्ची उपर यश्मे आपको नियंतर न रखना चाहिए क्योंकि दोस्तों यह जो समय है आपके लिये अगास मकती कुछ खर्ची आपके शामने आएंगे योजना को जो है किरनुट करने में कुछ परकारनी भी यश्मे आ शक्ती है और इसको प्राण दोस्तों यह इसमें आपको बता दे कि दोस्तों काम चाहे जो भी हो उनकी गति आगे बढ़ते रहेंगे और प्रिश्टिती को आप अपने पक्ष में कर भी पाएंगे आपको बता दें कि पेसे से रमत तकलिफें कम भी होगी क्योंकि दोस्तों आप अपने कारियों में बहुत अधिक तरीके से ध्यान को कईदरित भी कर पाएंगे परिवार की वेक्ति के दोरा आपेचित लाव मिल बना एश्मे के लिए बहुत दी कठिन हो शकता है फिर भी दोस्तों वेक्ति के प्रती मन में बढ़ते हुए रोज को खुद पर हावी नो होने दे इस बात का ध्यान रखें आपको बता दें कि दोस्तों आपके अंदर बना गुश्णा और मान्सक तकलिफ होने के वज़े शे किसी भी बात पर पूरा ध्यान दे पाना एश्मे आपके लिए कठिन होगा तो जरूर इन पर ध्यान दे इसको प्रान दोस्तों ये शमय आपके लिए जिसे महोंगे दोस्तों आपको बता दें कि विद्ध्यार्थी तथा युवा वर्ग सिक्चा समंदी कोई दूधा दूर होने शे आपको रहत मैसुद होगी तथा अपने फेशले स्वेंग लेने की हिम्मद भी बढ़ेगी आपको बता दें कि घर के बड़े श्रद्श्यों का श्रयोग और फिर श्रला आपकी उन्नती में शायक साविद होंगी आपको बता दें ये शमय अपने अंदर शक और वहम जिसे इस्तिती नो उत्पन होने दें क्योंकि दोस्तों इसका असर आपकी मान से ज़िदी पर सब्सक्राइब करें गलत जगब पुझी निवेश भी हो सकती है इस बात का इसमय आपको ध्यान रखना चाहिए इसको प्रांद दोस्तों आपको बता दें कि बेवज़ा खर्चा होने की अशंकातु बन रही है इसलिए कोई भी खर्चा करने से पहले सोच समझ कर निरले ल कि रही हो तीजर सब्सक्राइब करें निरले ले यश्रमई आपके लिए भहती महतपुन होंगे और शंकर दोतों काफी से चल रही है वैस्ता के कारण आप जो है यश्रमे अराम करने के मून में बह रह सकते हैं नारिमिक परविड्दी के व्यक्तियों मुलाकाई आपका द यहां रखें कि दोस्तों बहुत अधिक आत्मिश्वाज भी आपके लिए दिक्कत उत्पन कर सकती है इसलिए यश में सांत अची तरीके शेप पस्तिती का मनन करें आपको बता दें उसके बाद ही कोई कदम उठाएं घर के बड़े बुजरों की किसी भी बात की जो है अवहल का बन रही है जिसकी वज़े से पूरा दिन पूरा जो समय होगा आपके लिए इन से समधित नहीं जनां भिगड़ सकती है तो दोस्तों जरू इन पर ध्यान दें और अपने मांसक तुनाव को दूर करने की यश्में प्रयाश करें आप इनमें में मेडिशन में भी ध्यान दे सकते हैं तो यह शुमें आपका भागिशाली रंग रहेगा पीला और भागिशाली अंक रहेगा एक